आप सभी का मैं स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल पर हमारे इस फेस्बुक पेज पर ये तेखिए आज आपको थोड़ा सा मैं लेसन दे रहा हूं ये है हमारे सामने हर्मोनियम या कीबोर्ड का एक बैग्राउंड या एक डाइग्राम तो मैं आपको समझा देता हूं यहां शुद्धग, शुद्धमध्यम या शुद्धम, तीव्रम, प, कुमल्ध, शुद्ध, कुमल्नी, शुद्धनी और सा ये ग्राफ पे आपको काम करना है ठीक है आईए अब इसको एक वर गाके देखते हैं तो ये क्या हो गया यहां तक है ये हो गया शुद्ध स्वर सब तक हमारा पूरा हो गया आईए अब मैं आपको इसमें बताता हूँ कि आपको कुमल्ध स्वरों को किस तरह से प्रैक्टिस करना है और कहां पे कुमल्ध स्वरों इसमें प्लेस्ड है ठीक है गाके देखिए देखिए डिफरेंस देखिए सा रे और कुमल्रे हर सूर को मैं आपको जो है इसमें स्व शुद्रे ये सा ये कोमल रे कोमल रे शुद्रे आए देखते हैं डिफरेंस आई ये अब सा और शुदे गंधार को देखते हैं ये है सा शुद्रे शुद्गगा अब ये गा है ये कॉमल गा है तो शुद्गडगा पर पहले आएंगे हम ठीके देखते हैं सारे गार, गारे सा, अब कुमल गा, सारे गार, कुमल गार, कुमल गारे सा, ठीक है, आए ये मां तक चलते हैं, सारे गार, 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 कुमल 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 गार सारे गामा पाधा, धा, कॉमल धा, सारे गामा पाधा, धा, धा, पा, शुद धा, धा, कॉमल धा, धा, पा, अब नी पे चलते हैं, सारे गामा पाधा, धा, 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 धा चलिए एक बाद फिर से हम पुरा ग्राफ याद कर लेते हैं I think यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा फिर एक बार आपको मैं थोड़ा सा ब्रीफ ली और बता देता हूँ ताकि आपको यह लेसन हमेशा के लिए याद रहे देखिए यह है सा, शुद्रे, शुद्गंधार, शुद्मध्यम, प, शुद्धहवत, शुद्निशाद और तारसब तक का सा देखिए सा, रे, ग, म, प, ध, न, सा यह हो गया आपके ठीक है अब इसके बाद कोमल कहा है? कोमल रे, ये देखिए, कोमल रे, सावर इसके बीच में देखिए कोमल रे, ये कोमल गा, ये तीवर्मा, ये कोमल धा, ये कोमल नी अब देखिए मैंने आपको उस दिन बताया था कि मध्यम एक ऐसा स्वर है जो अपनी जगा से जब कोमल होता है, होता तो विक्रीत ही है, वो भी कोमल ही होता है, लेकिन आगे की और होता है, देखिए बाकी स्वर जब भी कोमल होते हैं तो पीछे की और कोमल होते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं, यह देखिए, यह शुद्ध मध्यम है, उना तो यह यहाँ पर चाहिए था लेकिन यह तो शुद्ध गंद रहे लेकिन जब यह शुद्ध मद्यम कोमल होता है यानि विक्रित होता है तो आगे की और होता है देखिए पीछे ना होकर आगे होता है इसलिए तीवर मद्यम कहलाता है ये पंचम ये शुद्ध और शुद्ध जब कोमल होता है तो पीछे की और ये कोमल धा उसी तरह ये शुद्ध नहीं है प कूमलधा, शुदधा, कूमलणी, शुदणी और तासब तक का सा, तो यह एक graph بن जाता है, पूरा हमारा, यहां से जहां तक का, इस particular point से इस particular point तक, इस वाले स्वर से, इस वाले स्वर तक, एक सब तक पूरा हो जाता है, अब आपने देखा, यह 12 स्वर पूरे होगे, ठीक है यह साथ शुद्ध हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ वाँ जो यह रिपीट हो जाता है इसलिए आठ हो जाते हैं लेकिन इसको गिंते नहीं हम यह सब तक पूरा करने के लिए होता है अब देखिए फिर एक बार एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ यह साथ शुद्ध स्वर और इनकी पूरी फैमिली सब को मिलाकर के अगर हम यहां से यहां तक काउंट करेंगे तो कितने हो जाएंगे? बारा स्वर हो जाएंगे देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा यह बारा स्वर जो है पूरे हो जाते हैं एक सब तक में आई होप आपको आज का यह लेसन समझ आ गया होगा अब इस लेसन को मैं अप्लोड कर रहा हूँ आपके यूट्यूब पे और आपको फेस्बुक पे ताकि आप इसको बहुत अच्छे से समझ सकें और देखिएगा इस लेसन को बार-बार आपको बहुत हेल्प मिलेगी ठैंक यू एंड हैव गूड डे